गेहूं के ये हरे भरे खेत, ये जूमती लहराती बालियां देश में खाद्य सुरक्षा का आधार हैं किसानों के लिए ये सुनहरे दाने अपार हर्ष और प्रसन्यता का स्रोत हैं सुख और संतोष की सवस्था के पीछे किसानों का कठोर श्रंब ही छिपा है देश के मेहनत कशकिसान लगभग धाई करोड हेक्टेर क्षेत्र से साथ करोड़ टन से जादा गेहूं गाकर हर नागरी की जरूरत पूरी करते हैं गेहूं के बुवाई क्षेत्र को और अधिक बहाना संभव पृतीत नहीं होता इसलिए उत्पादन लक्षे की प्राक्ति के लिए अधिक उपजवाली खिस्मों एवं बहतर उत्पादन तक्नीकों का सामंजस से करना होगा संसाधन संग्रक्षन प्राध्योगी की के नाम से प्रिसिद्ध इन तक्नीकों की लोकप्रियता लगातार बढ़ती जा रही है इन्हें अपनाने से गेहूं की उत्पादन लागत कम होती है फलस वरूत किसानों की आमदनी बढ़ती है मिट्टी की दशा सुधरने के कारण उत्पादन में तिका उपन आता है साथ ही अंतराश्ट्रिय बाजार के लिए गेहूं की खीमत प्रतिसपर्धी बनाने में भी सहायता प्रदान करती है भारतिय कृशियनुसंधान परिशद के तत्वावधान में करनाल स्थित गेहूं अनुसंधान निदेशालय अपनी स्थापना के समय से ही इस प्रकार की तक्नीके विक्सित करने और इन्हें किसानों के बीच लोग के प्रिये बनाने का प्यास कर रहा है गेहूं की बुवाई की एक बहुपयोगी और लाबकारी तक्नीक है जीरो टिलेच धान गेहूं फसल प्रणाली में इसने अपनी उपियोगिता साबित कर दी है हर्याना में प्रचलित होने के बाद पंजाब और उत्तरपूर्व भारत में इसका प्रसार हो रहा है पारंपरिक रूप से धान गेहूं फसल प्रणाली में धान की कटाई के बाद मिट्टी की दशा के नुसार छे से बारे बार ट्रेक्टर चला कर गेहूं की बुवाई के लिए खेत तैयार किया जाता है इसमें समय और श्रम के साथ ही ट्रेक्टर के इंधन का भारी खर्चा करना पड़ता है जीरो टिलेज से बुवाई के लिए विशेश रूप से डिजाइन की गई बीज संग उर्वरक डालने वाली मशीन याने जीरो टिल ड्रिल का इस्तेमाल किया जाता है इसमें टाइन या फाले की बनावट चाकू की तरह है इससे मिट्टी में पतली दरार बनती है और इसी में बीज और उर्वरक को निश्चित गहराई पर छोड़ा जाता है बुवाई की गहराई कम या ज्यादा करने के लिए मशीन में दो साइड वील लगाए गए है और इसे आविशक तानुसार व्यविस्थित करने के लिए एक ग्रूव भी है मशीन में दो बक्से लगे हैं एक बीज के लिए और दूसरा खाद के लिए प्रतेक बॉक्स में लॉकिंग बोल्ट और स्केल के साथ लीवर लगा है ताकि बीज और खाद की निश्चित मात्रा खेत में डाली जा सके मशीन के पीछे लक्री का एक फट्टा लगाया गया है जिस पर बैट कर एक व्यक्ती बीज और खाद की नालियों पर निगाह रखता है इससे एक घंटे में लगभग दो एकर जमीन में बॉआई हो जाती है जीरो टिलेज से खेत की तैयारी में लगने वाले समय की बचत के कारण गेहु की बुआई 5 से 10 दिन पहले की जा सकती है इससे गेहु की बुआई में देरी की संभावना समाप्त हो जाती है इस तरीके से गेहु की ठीक समय पर तथा पछेती दोनों ही प्रकार की बुआई करना संभव है इससे खेत को तयार करने की लागत में 2-3,000 रुपे प्रतिहत्यर तक की बचत होती है केवल एक बार ट्रेक्टर चलने के कारण डीजल की 92 प्रतिशत तक बचत होती है कम डीजल के इस्तिमाल एवं धान के सारे अवशेशों को खेत में ना जलाने से प्रदूशन पर भी अंकुश लगता है इस प्रकार पर्यावरण को अतरिक्त लाब राथ होता है Zero Tillage प्रतनीक से अधिक पैदावार लेने के लिए पारमपरिक पद्धती के पराबर ही वीज एवं खाद का उपयोग किया जाता है पानी की जरूरत पारमपरिक पद्धती की तुलना में थोड़ी कम होती है जीरो टिलेट से बुवाई करने पर गेहूं के खेतों में मंडूसी जिसे कनकी अथवा गुल्ली डंडा कहते हैं उसका प्रकोप अब एक शक्रत कम दिखाई देता है क्योंकि जुदाई न होने के कारण हर्पतवार के बीज धूमी के बीतर गहराई में ही दबे रह जाते हैं उन्हें सत्य पर आकर अंकुरित होने का मौका नहीं मिल पाता गेहूं की खेती में कृशी संसाधनों की बचत के लिए विक्सिद एक अन्य तकनीक बैड प्लांटिंग याने फर्ब प्रणाली के नाम से लोकप्रिय है इसमें खेत की तैयारी पारंपरिक तरीखे से ही की जाती है और फिर मेर बनाकर गेहूं की बुआई की जाती है मेरों के बीट जो नालियां बनती है उन्ही के जरिये सिंचाई की जाती है और यही नालियां बरसात में जलने कासी का काम भी करती है खेत में मेर और नाली बनाने का काम बैड प्लांटर नामक एक विशेश मशीन द्वारा किया जाता है जो बुआई के साथ ही उर्वरक डालने का काम भी करती है आम तोर पर 65 से 75 सेंटीमीटर चौड़ी मेर बनाई जाती है जिस पर दो या तीन कतारों में बुआई करते हैं बैड प्लांटिंग मशीन में मेर की चौड़ाई और उंचाई आवश्यक कानुसार समायुजित करने की विवस्था होती है इसके लिए फ्रेम पर धाई सेंटीमीटर की दूरी पर दिये गए छेदों की सहायता से फालों को अंदर या बाहर लगा कर समायोजित करना पड़ता है मेरों की उचाई मशीन के पीछे लगे रोलरों की सहायता से कम या ज्यादा की जा सकती है जीरो टिलेज मशीन की तरह इसमें भी फाले चाको नुमा लगाए गए हैं इसकी सहायता से गेहूं के बाद मेर पर उगाई जाने वाली अन्य फसलें और उन फसलों के बाद गेहूं की सीधे एक बार में ही मेरों पर बुआई की जा सकती है मेर पर खरीफ में मक्ता, सोयबीन, अरहर और कपास उगाई जा सकती हैं जबकि रभी में यहूं, सरसों एवं आलू मतरादी सबजियों की खेती की जा सकती है इन्ही मेरों पर धान उगाने के प्रयास भी प्रगती पर हैं इस तरहे खेत की तैयारी में लगने वाले समय, श्रम और डीजल की बचत होती है यह फायदा बैट प्लांटिंग तक्नीक से मिलने वाले आम लाभों के अतिरिक्त प्राप्त होता है बैट प्लांटिंग तक्नीक में पारंपरिक गुआई की तुल्ना में बीज और नाइटोजन की 25 प्रतिशत बचत होती है इसके अलावा मिट्टी के प्रकार और जलवाईयू के नुसार 25 से 40 प्रतिशत तक पानी की बचत होती है और उत्पादन अच्छा होता है बैट प्लांटिंग प्रणाली से एक घंटे में औसतन एक से सवा एकड़ खेत्र में बवाई की जा सकती है बैट प्लांटिंग याने फर्ब प्रणाली में मंडूसी का प्रकोप अपेक्शकृत कम होता है क्योंकि मेंड की सतह जल्दी सूख जाने के कारण खर्पतवार के बीज अंकुरित नहीं हो पाते यदि फिर भी मेंड पर और नालियों में खर्पतवार उगाएं तो उन्हें हाथ से उखार फेकना आसान होता है किसान भाई नालियों में चलते हुए ये काम आसानी से कर सकते हैं इसलिए बेड प्लांटिंग प्रणाली पर्यावरण हितैशी भी है बहतर उत्पादन के लिए फर्ब प्रणाली में पारंपरिक बुआई के दुल्ना में एक से दो अतरिक सिंचाई की जाती है लेकिन प्रती सिंचाई लगभग आधा पानी लगने के कारण पानी की पचत होती है उत्तरपश्चिमी भारत में किसान आमतोर पर आखिरी सिंचाई नहीं करते क्योंकि इससे फसल गिरने की संभाव न रहती है लेकिन बेड प्लांटिंग प्रनाली में पौधे पानी के सीधे संपर्क में नहीं रहते इसलिए आखिरी सिंचाई का लाब उठाया जा सकता है बेड प्लांटिंग प्रनाली गेहूं के बीज उत्पादन के लिए भी आदर्श है इस तक्नीक में अवांचित पौधों को आसानी से निकाल देने की सुविधा के कारण पीज की शुद्धता बनाए रखना आसान है इस प्रनाली में पौधों को पर्याप्त प्रकाश मिलने से बढ़ुत्री में भी सहयता मिलती है अपनी उप्योगिताओं और संभावनाओं के कारण बेड प्लांटिंग प्रनाली उत्तरी राजस्थान के किसानों के साथ साथ पंजाब एवं हर्याना के किसानों को भी आकरशित कर रही है संसाधन संग्रक्षन प्रोध्योगी की केक्षित्र में रोटरी टिलेज तकनीक एक अन्य महत्तपूर उपलब दी है रोटरी टिल डिल नामा की मशीन एक बार में चार कामने प्टाती है मिट्टी को भुरभुरा बनाकर खेत को तयार करती है बीज और उर्वरक की उचित मात्रा उपयुक्त गहराई पर डालती है और पाटा लगाती है इसलिए ट्रेक्टर एक बार ही चलाना परता है जबकि परमपरगत तकनीक में लगभग 6 से बारे बार ट्रेक्टर चला कर खेत की तयारी और बुआई करने के सारे काम संपन्न किये जाते है इसलिए समय, श्रम और डीजल की बचत होती है रोटरी टिलेज तकनीक में ट्रेक्टर में लगने वाले इंधन और समय की 70 से 90 प्रतिशत तक बचत हो सकती है खेत की तयारी की लागत में लगभग 2000 रुपए प्रति हेक्टेर तक की बचत हो जाती है समय में बचत के कारण इसके जरिये सामान्य और पच्छेती दोनों ही दशाओं में गेहूं की बुआई, धान की कटाई के तुरंत बाद की जा सकती है इसके अलावा इस तक्नीक से अन्य प्रणालियों की तुलना में साथ से दस प्रतिशत अधिक उत्पादन भी प्राप्त होता है रोटरी तिलेज मशीन में मुख्य कार्रे रोटरी तिलर करता है जिसमें ब्लेड के साथ गैंग लगे होते हैं हर गैंग के उपर एलाकार के छे प्लेड लगे होते हैं जो 300 RPM की रफ्तार से घूमते हैं इसे चलाने पर 180 सेंटिमीटर चौड़ी पट्टी तयार होती है जिस पर बुआई की जाती है रोटरी तिलेज मशीन मिट्टी को साथ से 10 सेंटिमीटर गहराई तक भुरभुरी बना देती है 9 से 11 कतारों में एक साथ बीज और उर्वरक डालने के लिए बीज एवं उर्वरक एक साथ देने वाली ड्रिल लगी होती है हालों को उपर या नीचे करके बीज और उर्वरक की गहराई आवश्यक तानुसार समायोजित की जाती है इसी के साथ पाठा लगाने की युक्ती भी जुड़ी रहती है वैज्यानिकों ने संसाधन संग्रक्षन प्रोध्योगी की के रूप में एक अन्य लाभकारी बुआई तकनीक भी विक्सित की है जिसे सर्फस सीडिंग या सतही बुआई कहते हैं इसमें किसी तरह की मशीन का इस्तेमाल नहीं किया जाता धान के खेट में अधिक नमी की दशा को देखते हुए धान की कटाई से कुछ दिल पहले या फौरण बाद गेहु के सूखे बीजों या पानी में भिगोए गए बीजों की बुआई की जाती है खेट में गेहूं के बीजों को चिडियों से बचाने के लिए बीज में गोबर मिलाकर बिखेरा जाता है ये तकनीक उनक्षेत्रों के लिए फायदे मंध है जहां धान के खेट में कटाई के बाद लंबे समय तक अधिक नमी बनी रहती है जिससे गेहु के लिए खेत की तैयारी नहीं हो पाती विवश होकर किसान को खेत से वर्ष में केवल एक फसल लेकर ही संतोश करना पड़ता है पूर्वी उत्तरपदेश, बिहार और पश्चिमी बंगाल में ऐसी दशाएं होने के कारण धान के बाद गेहु की खेती करने का अधिक प्रचलन नहीं है लेकिन सतही बुआई तकनीक अपनाने से उसे गेहु की फसल लेने का अवसर प्राप्थ हो जाता है खेत की तैयारी में लगने वाले संसाधनों की बचत के कारण गेहु की उत्पादन लागत में काफी कमी हो जाती है संसाधनों के अभाव से जूचते छोटे और सीमान्त किसानों के लिए सतही बुआई तकनीक आमदनी बढ़ाने का अच्छा अवसर है हाल ही में असाधारन नतीजे देने वाली एक अन्य प्रभावशाली तकनीक भी विकसित की गई है इसके अंतरगत खेत को भली प्रकार समतल करने के लिए लेजर लेंड लेंबलिंग नामक एक मशीन विकसित की गई है ट्रेक्टर में लगाकर चलाई जाने वाली लेजर किरणों से संचालेत ये मशीन खेत को पूरी तरह समतल कर देती है इसमें लेजर किरणों के इस्तिमाल से ट्रैक्टर में लगे मिट्टी खुरचने वाले ब्लेड को स्वचालित धंग से उपर नीचे करपाना संभव होता है इस प्रकार उंचे स्थानों से मिट्टी कट कर अपने आप नीचे स्थानों पर आ जाती है और भूमी पूरी तरह समतल हो जाती है लेजर लेंड लेवलर के मुख्य रूप से चार हिस्से होते हैं लेजर संप्रेशक, लेजर ग्राही, नियंतरन बॉक्स और हाइड्रॉलिक यूनिल लेजर संप्रेशक द्वारा लेजर किरने छोड़ी जाती हैं जिनकी मदद से खेत के उचे नीचे हिस्सों का पता चलता है लेजर ग्राही ट्रेक्टर के ब्लेड के साथ जुड़ा होता है और लेजर संकेतों को नियंतरन बॉक्स तक पहुँचाता है लेजर संकेतों को विशलेशित करने और ब्लेड के लिए आवश्यक स्थुती बताने का काम नियंतरन बॉक्स द्वारा किया जाता है और अंत में हाइड्रॉलिक यूनिट ब्लेड को उपर नीचे करने का काम करती है देखा गया है कि यदि खेत की सतह भली प्रकार से समतल न हो तो सिंचाई के पानी की 20 से 25 प्रतिशत तक मात्रा व्यर्थ चली जाती है साथ ही असमतल खेत में कहीं पानी के भराव और कहीं अभाव रहने से फसल उत्बादन पर प्रतिकूल प्रभाव परता है गयहू की खेती में लेजर लेंड लेवलिंग मशीन के उप्योग से सिंचाई के पानी का फुशल उप्योग हो जाता है और उपज में 10 से 15 प्रतिशत की बढ़ोत्तरी भी संभव है प्रशी वैज्यानिकों द्वारा विक्सित गयहू की सुधरी जुताई तक्नीकों ने प्रिशक समुदाय को धन, श्रम, उर्जा और समय के बचत्ती आसान रहा दिखाई है पर्यावरण और संसाधनों के संग्रक्षन के साथ टिकाव उत्पादन का वादा करने वाली ये तक्नीकें किसानों द्वारा व्यापक रूप से अपनाई जा रही है इससे देश में गेहों के उत्पादन और उत्पादक्ता में वृद्धी की सुनहरी संभावना उत्पन हुई है गेहों के खेतों में किसान और विज्ञान का संग्म अपना जादू बिखेरने लगा है सन 2020 तक गेहों के उत्पादन में वृद्धी का लक्ष अब अधिक आसान प्रतीत होने लगा है आईए इन तक्नीकों को अपना कर देश की खाद्य सुरक्षा को ठोस आधार देने में अपना योगदान करें आईए आईए प्रत्त्त्त्त्त्त्तर्ट्स का लगा है झाल झाल झाल